नमस्ते। सबसे पहले I would like to wish everyone a happy Diwali and Kali Puja. मैं आप सबको हैप्पी दिवाली और काली पूजा का शुभकामना देना चाहता हूँ। लास्ट वीडियो में बहुत लोगों ने कहा है कि they could not hear my, आपको मेरा आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा था। अभी आवाज़ शायद थोड़ा ठीक है। Can you, are you being able to hear me? आवाज़ मेरा क्लियर आ रहा है? ऑडियो ठीक है? हम्म। तो आप सबको ऑडियो मेरा ठीक से सुनाई पड़ रहा है शायद? जी, थैंक यू। तो मैं आपको एक इम्पोर्टेंट मैसेज देना चाह रहा था कि हम लोग सब दिल्ली अभियान के लिए 14 तारीख को निकलेंगे और मेरा दिल में एक सोच है, I want to think something, मैं दिल से कुछ बात कहना चाहता हूँ कि दिल्ली अभियान में हम सबको, जब हम दिल्ली जाते हैं तो हमें TPF, Tipra Motha, Tipra Ha, IPFT बन के नहीं जाना चाहिए। जब हम लोग सब दिल्ली जाते हैं तो we should go as Tiprasa, क्योंकि हमारा जो डिमांड है, तिपरा लैंड का हो या ग्रेटर तिपरा लैंड का हो, वो ऑलमोस्ट एक ही है। तो जब हम दिल्ली में अलग-अलग आवाज़ में बात करते हैं तो मैसेज गलत जाता है। थानसा का मैसेज ही गलत जाता है जब हम अलग होके जाते हैं। इसी के लिए आज मैं अपील कर रहा हूं सबको कि हम सबको एक हो जाना चाहिए, अ सिंगल पार्टी, नाम जो भी हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम लोग को हमारा फ्यूचर के लिए अपने पार्टी का क्या नाम होगा, कौन क्या पोजीशन रखेगा, क्या रजिस्ट्रेशन होगा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि हम सब, हमारा जो कॉमन गोल है, हमारे जो तिपरासा का जो भविष्य है, सर्वाइवल है, एग्जिस्टेंस है, उनको कैसे बचाएं। इसके लिए मैं अपील करता हूं सबको, कोई भी पार्टी को हो, आइए एक हो जाइए, एक आवाज में हम लोग दिल्ली जाएंगे। मैं एनसी बाबू को अपील करता हूं, जब आप बीमार थे तो मैं आपको हॉस्पिटल में मिलने गया, आपके घर भी मैं गया हूं, मैंने मेवार से भी बात किया है, मैं सबसे बात करने के लिए तैयार हूं, तिपरा हा से बात करने के लिए तैयार हूं, पाताल कन्या से बात करने के लिए तैयार हूं।
आप आइए और हम लोग सब एक होकर, एक पार्टी बनकर, एक कॉज के लिए फाइट करेंगे। 2026 में डीलिमिटेशन होगा और जब ये डीलिमिटेशन होगा तो हमारा सर्वाइवल ही मुश्किल में पड़ जाएगा। आज टाइम आ गया है कि हम लोग एक होकर एक आवाज में बात करें। पार्टी का नाम क्या होगा, हम लोग बैठ के बात कर सकते हैं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। रजिस्ट्रेशन क्या होगा, सिंबल क्या होगा, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। जब दोफा को बचाना है तो अपना स्वार्थ के बारे मैं नहीं सोचूंगा। अगर एनसी बाबू को आना है, मैं बहुत खुश रहूंगा। मैं तिपरा चेयरमैन के पोस्ट से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूं। चेयरमैन बन के मुझे क्या चाहिए? कुछ नहीं है। मैं आपके दिल में BUBAGRA हूं। वो पोस्ट कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के पोस्ट से ज्यादा ऊपर होता है, वो आपके दिल में है। मुझे ना मुख्यमंत्री बनना है, मुझे ना एमएलए बनना है, मुझे ना एमपी बनना है। मुझे सिर्फ अपने तिपरासा को एक कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन दिलवाना है। मैं अपने तिपरासा को एक अपील करना चाहता हूं, हमारे एमडीसीज को, ईएम्स को, जो IPFT में एमएलएज हैं, जो नेता हैं TPF से, तिपरा मोथा से, IPFT से, तिपराहा से, कोई भी गणमुक्ति परिषद हो, जितेंद्र चौधरी हो, मैं आप सबको अपील करना चाहता हूं, प्लीज एक अम्ब्रेला में एक होकर, एक आवाज में हम लोग अपने तिपरासा के लिए कुछ बात करें। मैं फिर से बोलने के लिए तैयार हूं कि I am willing to resign as the chairman of Tipra Motha. आप आके चेयरमैन बन जाइए। अगर आपको नाम बदलना है तो वो भी बदल दीजिए, लेकिन प्लीज टाइम आ गया है कि थानसा का मतलब ये नहीं होता है कि हम लोग अलग-अलग होकर फाइट करें। जब एडीसी इलेक्शन हम लोग जीते तो जब एक दूसरे के संग जो झगड़ा हुआ, मुझे पसंद नहीं लगा। आज भी हम सबको एक ही होना है और मेरा दिल में सिर्फ प्यार है एंड रिस्पेक्ट है और इज्जत है। मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, मुझे अपने लोगों को कुछ देना है। और अगर हमारा तिपरा लैंड या ग्रेटर तिपरा लैंड का कॉज इंपॉर्टेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट है, तो हमको अपना पोजीशन, चेयरमैन का पोस्ट हो, मंत्री का पोस्ट हो, एमएलए का पोस्ट हो, उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए। एक हो जाओ, हम लोग एक संग, एक आवाज में दिल्ली में बात करेंगे, एक संग विलेज काउंसिल लड़ेंगे, एक संग असेंबली लड़ेंगे, एक संग पूरे इंडिया को दिखाएंगे कि तिपरासा में थानसा हो सकता है। इसके लिए BUBAGRA अपना पद से मुझे कोई लगाव नहीं है। आप आइए, एक होकर हम लोग बैठेंगे, बात करेंगे और एक सिंबल में, एक पार्टी होकर, एक लक्ष्य लेकर हम लोग को आगे जाना चाहिए। ये मेरा मैसेज है आप सबको। I love all of you all. I love my people and I want to do something for my people. मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ। ये मेरे बारे बात नहीं है, ये मेरा, मुझे क्या बनना है इसके बारे नहीं है, ये आपका भविष्य के बारे है। तो सब एमएलएस को, ईएम्स को, एमडीसीज को मैं अपील करना चाहता हूं कि एक संग बैठकर एक आवाज में हम लोग को आगे देखना चाहिए। Belai belai no hambai, धन्यवाद। इस बार अगर हम लोग सक्सेसफुल हुए तो ये हम सबका जीत है, सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं। I want to tell everyone that I am not interested in holding any post. NC Babu, please come and become the chairman of Tipra Motha. I have no problem. If you have a problem with the name Tipra, I have no problem. We'll sit and discuss. If you have a problem with registration, I have no problem with that. Let us sit down and discuss. But let us become one. Thansa does not mean we fight separately. We are all talking the same word. Somebody wants Tipraland, somebody wants Greater Tipraland. But our goal is for the Tiprasa people. We want to go to Delhi and speak in one voice for the unity of our people, for a constitutional solution for our people. If I have to even leave the post as chairman of Tipra Motha, please come and become the chairman. I have no problem. Bijay Hrangkhawl has no problem. But I appeal to you all, I appeal to all political parties, please try to be one. We can only succeed if we speak in one voice. United we stand, divided we fall. It is easy to say, but Pradyot Manikya is a Bubagra, and there is no bigger position than Bubagra because I am in your heart. And my political post doesn't matter. So I'm appealing to all of you all, Delhi Abhiyan mein, please join us. I'm willing to take, whether you are from any party, I have no problem. But let us try to make some effort to become one party. Belaino hambai, dhanyavad, thank you. I love all of you all. God bless you.